नेक्स्ट हम बात करते हैं फंजाई, जिसको हम कवक कहते हैं। Fungi are the group of living organisms which do not have chlorophyll, so they can not perform photosynthesis. तो ये एक जीवित प्राणियों का समूह है जिसमें क्लोरोफिल नहीं होता है, तो ये अपना भोजन खुद नहीं बना सकते हैं। तो इनको अपने भोजन के लिए दूसरे पे डिपेंड रहना पड़ता है। तो जनरली क्या होता है कि ये अपना जो भोजन है वो डेड प्लांट और एनिमल से प्राप्त करते हैं, तो इसलिए इनको हम सैप्रोफाइट्स कहते हैं, मृतपोषी कहते हैं। ये जो जितने भी जो ऑर्गेनिजम्स होते हैं, जो फंगस होते हैं, ये कंडीशंस जैसे हम बात करते हैं मॉइस्चर की या वार्म कंडीशंस होती हैं, तो यहाँ पर ये ग्रो करते हैं। एग्जाम्पल्स जो हैं इसके, जैसे हम बात करते हैं राइजोपस की, ब्रेड मोल्ड की, तो जैसे आपने देखा होगा कि जो ब्रेड है अगर वो बहुत देर तक बाहर रहती है तो उसके ऊपर आपको हल्की हल्की ग्रीन कवरिंग देखने को मिलेगी, तो ये राइजोपस है। इसके अलावा जैसे हम बात करते हैं आपके पास एस्परजिलस है और पेनिसिलियम है, तो ये सब किस कैटेगरी में आते हैं? ये फंगस की कैटेगरी में आते हैं। तो फंगस जो है, जैसे आमतौर पे जैसे आपने देखा होगा कि जैसे अचार होता है, अचार पे अगर अचार को अगर खुला छोड़ा जाए काफ़ी देर तक तो उसके ऊपर आपको वाइट वाइट एक संरचना मिलेगी, तो ये जो संरचना होती है इसको फंगस बोलते हैं। इसके अलावा भी जो फंगल होता है उससे बहुत सारी फंगल डिजीज़ होती हैं। तो जैसे हम बात करते हैं रिंग वॉर्म की, दाद हो जाता है, देखा होगा आपने। और इसके अलावा एथलीट्स फुट होता है जिससे जो पसीना जो है वो काफ़ी आता है पैर में। तो ये सब जो डिजीज़ होती हैं वो फंगस की वजह से ही होती हैं। इसके बाद नेक्स्ट हम बात करेंगे कि जितने भी माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं उनका प्लेस कैसा रहता है, यानी कि वो किस कंडीशंस में रहते हैं।